पाकिस्तान की फास्टेस प्रेंट फिल्ड ड्राइब के टर्बो और यह भी बोला जा सकता है फास्टेस के ट्वेंटिफो टर्बो और पाकिस्तान चलते हैं और आपको बताते हैं इसकी स्पेक्स और डेटेंगे स्टर्टिंग विधिए इंजन इस गाड़ी में के ट्वेंटिव है पूरा पूरा स्टॉक इंजन है स्टॉक ब्लॉक है स्टॉक है यह फिन नट पॉरत पूर्ड़ी किसी भी किसम पैसे नहीं बचाये जैसे यूजारी लोगा हम लोग कर लेते हैं कि even including me कि मैं कि हम लोग लोकल अग्शाउस मैंड फोल बनवा लेते हैं यह यह लोकल माउंड बन वा लेते हैं स्वेप के टाइम पर इस गारी के अंदर after-market exhaust manifold है speed factory cream इस गारी के अब अब इस गाड़ी का RBC का बिल्कुल भी किसी को भी पैसे नहीं बचाने चाहिए आफ्टर मार्केट मांट्स और वेरी वेरी गुड कॉलिटी वन्स उसके लावा हम आते हैं टर्बो के उपर इन्हों ने भी प्रिसिजिन का टर्बो यूस किया है अगर आपने मेरी किसी और एपिसोड में देखा ही अ οलाहर ओन चाहिक झाहिक उसके यहीं आफर मार्केटी टि को की दो के फिर Михthese का टर्बो बाडि बॉन हम चलते हैं तब पीछे की तरफ और आपको दिखाते हैं इसका fuel system, जो पीछे fuel system, जो fuel cell है और fuel system है, वो हम आपको दिखाते हैं, let's go, अब हम आगे हैं, इसके fuel system की तरफ, इस गाड़ी के अंदर fuel cell लगावा है, basically fuel cell जो हम drift car में use करते हैं, उसका reason तो यह होता है, यह safety purposes की वज़े से भी use होता है, this is much safer, this is a 40 liter fuel tank, उसके अलावा इसके अंदर aftermarket fuel pump लगावा है, in-line वाला, उसके अलावा, दो, इसमें fuel filters भी dual लग भी लगा वे, and this thing is the fuel pump, और this car is running E85 right now, and producing approximately 760 to the wheels, so this is the fastest K24 turbo of Pakistan, officially, और यह यह वो ही गाड़ी है, जिसने हमारा जो रिसेंटली ड्राइग एवन्ट हुआ था, उसके अंदर 12.3 सेंद का quarter mile time मार के, ट्रॉफी भी जी थी थी, first position in its category, front wheel drive की category में, fastest थी यह गाड़ी, उसके लावा इस गाड़ी में safety भी बिल्कुल भी compromise नहीं की गई, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, अंदर आपको दिख रहे हैं, some bars, मैं आपको दूसरी साइट से भी दिखाता हूँ, it's called roll cage, safety के ओपर भी बिल्कुल compromise नहीं किया गया, इस गाड़ी म वो बिल्कुल safety के ओपर उनका बिल्कुल भी दिहान यह होता, उनका यह होता है कि बस तेज गाड़ी बना लें, नहीं, safety भी बहुत important factor होता है, और जो वकाज भाई हैं, जिनकी यह गाड़ी हैं, उन्होंने safety पर बिल्कुल compromise नहीं किया, उन्होंने proper roll cage बनाया हूँ इस गा होगी कि हमेशा safety के ओपर आप लोग पूरा का पूरा देहान दें, उसके लावा हम लोग चलते हैं इस गाड़ी की बॉड़ी की तरफ और आपको बताते हैं इस गाड़ी की बॉड़ी के बारे में, इस गाड़ी के multiple जो पार्ट्स हैं वो फाइबर के हैं इस गाड़ी के multiple parts जैसे मैंने आपको बताया है वो फाइबर के हैं जैसे के इसका होड हो गया इस गाड़ी के चारो दर्वाजे हो गया इस गाड़ी का ट्रंक हो गया देर अलार मेड आउट फाइबर इस वेरी लाइट माटीरियल और वेरी इजिली रेडिली अवेलिबल पाकिस्तान इनके सारे डोस जो है उनके बेसिकली ओरिजिनल डोस का मोल निकाले गए है फाइबर के और फिर एक लंबा प्रोसेस होता है फाइबर का भी उसके जरी है इसके सारे जो components हैं सारे components जो मैं आपको बताए वो फाइबर के बनाए गए है इस इस तरह से इस के लिए इस गाड़ी के अंदर फ्रंट में जैसे मैं आपको बताया है इस इस फ्रंट फील ड्राइब कार इसके अंदर मिखी थॉंसन के एटी स्ट्रीट सिल्क्स यूस किये गए है फॉर फॉर ट्रेक्शन ताके ट्रेक्शन ना लूज हो कोई वील स्पिन नाए गाड़ी में जब गाड़ी रोड पे हो तो प्रॉपर इन अगो जाए इस गाड़ी में मल्टिबल पार्ट्स फाइबर के है उसके साथ साथ इस गाड़ी का डैश बोड भी पूरा फाइबर का बना हुआ है फॉर फॉर वेट एड़क्शन प्रॉपर प्रॉपर रेस कार बनाई गई इस गाड़ी में अभी आपको साथी सीटे दिख रही है लेकिन फॉर रेस गाड़ी की बकेट शीज भी है कभी-कभी फॉर फण क्यानमे वकाज भाई जो है इस गाड़ी को लेकर ऐसे ही क्रूस के लिए भी चला जाया करते है लेकिन जब जब रेस होती है रेस का टाइम हो तो यूज यूज बकेट शीट अगर आप लोगो हमारा आज के अपिसोड पसंद आया तो डोंट फोगेट तो सब्सक्राइबर चैनल जब्पक बॉइस बल इकन दबाना मत भूलियेगा और कोई भी आप लोगी क्यूरी और रिलिटिट तो अनिधिन आप लोगी आप